अब देखते हैं हम लोग अपना अगला प्रोग्राम एंड इस प्रोग्राम में हम लोग लार्जेस्ट नंबर फाइंड कर रहे होंगे और ये अपने 300 प्लस प्रोग्राम में अपना बारहवां प्रोग्राम है, ठीक है। 300 प्लस प्रोग्राम के प्लेलिस्ट में अपना बारहवां प्रोग्राम है। इसके पहले हम लोगों ने 11 प्रोग्राम डिस्कस कर लिया है और इस प्रोग्राम में हम लोग लार्जेस्ट नंबर फाइंड कर रहे होंगे। यूज़र से दो नंबर इनपुट करा रहे होंगे एंड उसमें उसको आउटपुट में हम लोग सबसे लार्जेस्ट नंबर फाइंड करके दे रहे होंगे। लेकिन कंडीशन ये है कि यहाँ पे हम लोग ternary operator का यूज़ कर रहे होंगे। और ternary operator क्या होता है तो वो मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। ternary operator का syntax क्या होता है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेके उसको समझेंगे और फिर हम लोग वी एस कोड में उसको टाइप करके कोड करके हम लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सब समझते हैं ternary operator को। तो ternary operator के तीन पार्ट होते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है अपना कंडीशन, ठीक है, और उसका <clears throat> कंडीशन के बाद उसका पार्ट आता है ट्रू पार्ट, ठीक है, और उसके बाद फॉल्स। तो कंडीशन, ट्रू और फॉल्स, ये तीन पार्ट में बेसिकली ternary operator अपना काम करता है। सबसे पहले उसमें हम लोग दे रहे होते हैं कंडीशन, और अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो अपना ट्रू वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता है, और अगर फॉल्स होती है तो यहाँ पे फॉल्स वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता है। यहाँ पे एक्चुअली में ट्रू हुआ है, फॉल्स नहीं है, मतलब एग्जीक्यूट हो रहा होगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो ट्रू स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा, फॉल्स होगी तो फॉल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा। और अगर समझ में नहीं आया तो मैं अभी आप लोगों को समझा दूंगा with the help of example, बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। तो हम लोग एग्जाम्पल लेके देखते हैं, ठीक है। <clears throat> मतलब इसका syntax ये है, काफ़ी भद्दा सा लग रहा है, आप लोगों को लग रहा होगा ये क्या लिखा है, condition question mark true colon false, ठीक है। तो मैं अभी आप लोगों को समझाता हूँ। मान लो एक नंबर दिया हुआ है, एक वेरिएबल ले लेते हैं ए, एंड उसमें मान लो दिया हुआ है नंबर ट्वेंटी एंड एक दिया हुआ है b is equal to thirty, ठीक है। तो a is equal to twenty and b is equal to thirty. तो सबसे पहले हम लोगों को इसमें मान लो कि अभी स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है, या चलो लार्जेस्ट नंबर ही फाइंड करना है। इसमें क्या फाइंड करना है, लार्जेस्ट फाइंड करना है। तो हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे ए ग्रेटर देन बी, ठीक है, मतलब ये कंडीशन होगा हम लोगों का ए ग्रेटर देन बी। तो कंडीशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, ये अपना कंडीशन वाला पार्ट है। और अगर ट्रू होगा तो हम लोग ये वाला रिटर्न करा रहे होंगे, और फॉल्स होगा तो हम लोग ये वाला पार्ट रिटर्न करा रहे होंगे, ठीक है। तो अब क्योंकि हम लोगों को लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना है तो हम लोगों को देखना है क्या ए ग्रेटर देन बी है। अगर ए ग्रेटर देन बी होगा तो डेफिनेटली हम लोग ए रिटर्न करा रहे होंगे, तभी तो हम लोग बोलेंगे कि हाँ लार्जेस्ट नंबर हम लोगों को मिल रहा है। तो अगर ए ग्रेटर देन बी होगा तो हम लोग ए रिटर्न करा देंगे, ठीक है। अगर ए ग्रेटर देन बी है और ये कंडीशन ट्रू है, इट मीन्स ए बड़ा होगा तो ए रिटर्न करा देंगे। और अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो हम लोग फॉल्स वाले स्टेटमेंट में बी को रिटर्न करा रहे होंगे। क्यों? क्योंकि अगर मान लो ये स्टेटमेंट फॉल्स है तो ए तो बड़ा होगा नहीं, क्या बड़ा होगा, बी बड़ा होगा। तो फॉल्स वाले जगह पे हम लोग क्या डाल देंगे, बी डाल देंगे। क्योंकि अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया तो ये फॉल्स वाले के पास आ रहा होगा, फॉल्स वाले टर्म के पास आ रहा होगा और उसमें जो भी है वो उसको एग्जीक्यूट करा देगा। तो इसमें हम लोग बी डाल देंगे, ठीक है। और अगर इससे भी नहीं समझ में आया तो हम लोग एक और एग्जाम्पल लेते हैं, उससे आप लोगों को डेफिनेटली समझ में आ जाएगा।
मान लो यहाँ पे एक नंबर दे रखा है ट्वेंटी और एक नंबर दे रखा है, वेरिएबल का कॉन्सेप्ट हम लोग छोड़ते हैं, डायरेक्ट नंबर से ही समझते हैं। एक नंबर दे रखा है ट्वेंटी और एक नंबर दे रखा है टेन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कंडीशन लगाते हैं twenty is equal to equal to ten, और मैंने बताया है कि दो इक्वल टू का मतलब यहाँ पे इक्वल होता है, और अगर एक इक्वल टू दिया है तो वो असाइनमेंट ऑपरेटर होता है, इसका मतलब वो राइट वाले वैल्यू को लेफ्ट में असाइन कर देता है। तो अगर आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही तो डेफिनेटली आप लोग पीछे वाले प्रोग्राम को जाके देखो, अदरवाइज़ तो इट्स ओके। यहाँ पे twenty is equal to equal to ten, it means क्या होगा, यहाँ पे एक कंडीशन है, क्या ट्वेंटी टेन के इक्वल है, twenty is equal to equal to ten, ठीक है, twenty is equal to equal to ten. तो यहाँ पे हम लोग लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। अगर ये जो कंडीशन है ये सही हो गया तो सही हो गया तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा, अदरवाइज़ ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, अगर ये स्टेटमेंट सही है तो यहाँ पे हम लोग रिटर्न कराएंगे ट्रू। क्या रिटर्न कराएंगे, ट्रू। और डेफिनेटली हम लोग इस तरह से नहीं लिख रहे होंगे, हम लोग लिख रहे होंगे प्रिंट एफ एंड उसके अंदर लिख रहे होंगे ट्रू, क्योंकि हम लोग वी एस कोड पे नहीं है और यहाँ पे जगह कम है तो मैं इस तरह से लिख के दिखा रहा हूँ। हालांकि वी एस कोड पे अभी हम लोग चलेंगे तो वहाँ भी लिख के देखेंगे। तो twenty is equal to equal to ten, क्या ये सही है, तो अगर सही होगा तो यहाँ पे ट्रू रिटर्न हो जाएगा, ठीक है, और अगर ये फॉल्स होगा तो यहाँ पे फॉल्स रिटर्न हो जाएगा। तो आप ऐसा मत समझना कि यहाँ ट्रू लिख रहे हैं इसीलिए रिटर्न हो रहा है, फॉल्स लिख रहे हैं इसलिए रिटर्न हो रहा है। अगर मान लो मैं ऐसा लिख दूँ twenty is equal to equal to ten और क्वेश्चन मार्क मैं यहाँ पे फॉल्स लिख दूँ और यहाँ पे ट्रू लिख दूँ, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि अगर ट्रू है तो ये रिटर्न होगा, ये फॉल्स है तो ये रिटर्न होगा, ऐसा नहीं है। जो सेकेंड वाला मतलब ये मिडिल वाला जो ब्लॉक होता है वही हमेशा ट्रू माना जाता है, ठीक है। ट्रू मीन्स क्या, मतलब अगर ये कंडीशन सही है तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा, अगर ये कंडीशन सही है तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा जस्ट इसके बाद वाला, और अगर ये कंडीशन फॉल्स है तब जाके लास्ट वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा। तो यहाँ पे अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा जो कि है ट्रू, और अगर ये कंडीशन सही होगी तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा होगा जो कि ये फॉल्स। और तो इस तरह से लिखना बिल्कुल ही गलत होगा, तो इस तरह से तो हम लोग नहीं लिखेंगे। अगर ये कंडीशन ट्रू है तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे ट्रू, क्योंकि हम लोगों को ट्रू रिटर्न कराना है, और अगर ये फॉल्स है तो लिख देंगे फॉल्स, क्योंकि हम लोगों को फॉल्स रिटर्न कराना है। और अगर फिर भी अगर नहीं समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग वी एस कोड पे चलते हैं, उसमें तो क्रिस्टल क्लियर हो ही जाएगा, ठीक है। तो हम लोग वी एस कोड में आते हैं और यहाँ पे अपना, अच्छा मैंने ये वाला शायद लिख के ही रखा है यहाँ पे आप लोगों के लिए, ठीक है। तो हालांकि मैं चलो एक बार फिर से लिख के यहाँ पे दिखा देता हूँ मैंने यहाँ पे किया क्या है, अदरवाइज़ आप लोगों को हो सकता है समझ में ना आए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से लिख के देख लेते हैं। और प्रोग्राम कौन सा है, कमेंट के साथ लिखते हैं हम लोग, कमेंट के साथ जैसा मैंने बताया था कमेंट प्रोग्राम में कोई इफेक्ट नहीं डालता है। हम लोगों का प्रोग्राम ट्वेल्व है, ठीक है। और क्या है प्रोग्राम में, to find the, to find the largest of to find the largest of two number, मतलब दो नंबर में लार्जेस्ट नंबर को फाइंड करना है, ठीक है। Find the largest of two number using ternary operator, ternary operator, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे अपना कोड लिखते हैं, hash include header file include करते हैं, hash include S T D I O dot H, और उसके बाद क्या लिखेंगे, इंट मेन, और इसके अंदर अपना ब्लॉक ऑफ कोड हम लोग लिख रहे होते हैं। सबसे पहले तो दो वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे दो नंबर को इनपुट लेने के लिए, इंट ए कॉमा बी, ठीक है, इंट ए कॉमा बी। और अभी हम लोग फाइंड लार्जेस्ट नंबर फाइंड नहीं कर रहे, अभी मैं ternary operator का यूज़ करने बता रहा हूँ, एंड इसके बाद हम लोग लार्जेस्ट नंबर के लिए कोड लिख रहे होंगे, ठीक है। A greater than A comma B, and यहाँ पे हम लोग यूज़र से इनपुट ले लेते हैं, print F enter the first number, user को हम लोग मैसेज के साथ शो करके इनपुट लेंगे, इंटर द फर्स्ट नंबर, जिससे कि यूज़र समझ जाए यहाँ पे फर्स्ट नंबर डालना है, enter the first number, enter the first number, ठीक है, इंटर द फर्स्ट नंबर। तो यहाँ पे यूज़र क्या करेगा, फर्स्ट नंबर इंटर करेगा, और स्कैन एफ से हम लोग वैल्यू ले लेंगे हमेशा की तरह, मैंने गलत लिख लिया, स्कैन एफ से हम लोग वैल्यू ले लेंगे परसेंट डी, एंड मैंने बताया किस तरह से लेते हैं। परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर है जो कि शो करता है कि इंट में यहाँ पे वैल्यू इनपुट होगी, एंड एम परसेंट ए मतलब ए कंटेनर में हम लोग स्टोर करा रहे हैं। फिर लिख लेते हैं प्रिंट एफ यहाँ पे, एंड यूज़र को हम लोग फिर से एक मैसेज दे देते हैं इंटर सेकेंड नंबर, मैंने स्ट्रिंग छोड़ दिया यहाँ पे, स्ट्रिंग देंगे यहाँ पे, कीबोर्ड थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है इसमें, enter the second number, enter the second number, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, यूज़र सेकेंड नंबर इनपुट कर रहा होगा और स्कैन एफ में हम लोग वैल्यू स्टोर करा रहे हैं percent D scan F and percent D and comma M percent B, B में स्टोर करा लेंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग अपना ternary operator का यूज़ कर रहे होंगे, use of ternary operator, ternary operator, use of ternary operator, ठीक है। तो किस तरह से करेंगे, तो मैंने जो अभी एग्जांपल लिया था उसी को हम लोग कर रहे होंगे। अगर ए ग्रेटर देन बी है, अगर ए ग्रेटर देन बी है तो क्या कर दो, ट्रू रिटर्न कर दो, क्या कर दो, ट्रू रिटर्न कर दो। और यहाँ पे प्रिंट एफ यूज़ कर रहे होंगे, अदरवाइज तो सी रिटर्न कुछ करेगा नहीं, ट्रू रिटर्न कर दो, ठीक है। और अगर ये फॉल्स है और मैंने यहाँ पे देखो क्वेश्चन मार्क की जगह कोलोन दे दिया तो ये गलत आ रहा है, तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कहाँ क्वेश्चन मार्क कहाँ कोलोन होगा, ठीक है। और अगर ये गलत है तो क्या रिटर्न कर दो, प्रिंट एफ फॉल्स रिटर्न कर दो। और हमेशा ये ध्यान में रखना कि अगर ट्रू होगा तो ये इसके जस्ट बाद वाला कोड एग्जीक्यूट हो रहा होगा, और ये फॉल्स होगा तो इसके सबसे लास्ट वाला कोड एग्जीक्यूट हो रहा होगा, जो कि है यहाँ पे प्रिंट एफ फॉल्स, ठीक है। और यहाँ पे सेपरेटर दे देंगे और रिटर्न जीरो। और अब यहाँ पे हम लोग रन करा के देखते हैं, कंट्रोल शिफ्ट बैक क्योट से रन कराते हैं हम लोग। बैक क्योट कहाँ होता है, स्केप के जस्ट नीचे एंड वन के जस्ट लेफ्ट में जो की है वो बैक क्योट बोलते हैं उसको। कंट्रोल शिफ्ट बैक क्योट से आप लोग टर्मिनल ओपन कर लो एंड जी सी सी, और जो प्रोग्राम का नाम है अपर केस लोअर केस का ध्यान रखते हुए प्रोग्राम ट्वेल्व डॉट सी, और फिर हम लोग लिखेंगे dot slash A dot E X C. अगर आप लोग विंडो यूज़र हो तो, अदरवाइज़ आप लोगों को लिखना है dot slash A dot out, लेकिन क्योंकि मैं विंडो यूज़र हूँ तो लिखूँगा dot slash A dot E X C and enter करते हैं, enter first number five and enter second number six. तो यहाँ पे देखो ऑब्जर्व करो कि सबसे पहले तो आप लोग खुद फाइंड करो कि यहाँ पे आउटपुट आएगा क्या। फर्स्ट नंबर में हम लोगों ने दिया है फाइव एंड सेकेंड नंबर में दिया है सिक्स। तो हम लोगों को चेक करना है कि क्या फर्स्ट नंबर बड़ा है सेकेंड नंबर से, फाइव बड़ा है सिक्स से, क्योंकि कोड ही हमने वही वही लिखा है। तो यहाँ पे क्या आंसर आना चाहिए, फॉल्स आना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट नंबर जो है फाइव है और सेकेंड नंबर क्या है सिक्स है। तो डेफिनेटली फाइव जो है सिक्स से बड़ा नहीं है, ए जो है बी से बड़ा नहीं है, तो क्या आएगा, फॉल्स आएगा। इंटर करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग फॉल्स आ रहा है एंड फोर्स लिखा गया यहाँ पे। यहाँ पे क्या आना चाहिए था, फॉल्स आना चाहिए था, फॉल्स आना चाहिए था, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कुछ करा रहे होंगे एंड एक बार और रन करके आके देखते हैं। अब हम लोग कुछ और इनपुट डालते हैं यहाँ पे। मान लो पहले हम लोग डालते हैं नाइन एंड बाद में डालते हैं फाइव, तो क्या नाइन बड़ा है फाइव से? बिल्कुल बड़ा है, तो ये ट्रू एग्जीक्यूट कर रहा होगा। देखो यहाँ पे ए ग्रेटर देन बी ये चेक कर रहा होगा, तो क्या ए बड़ा है बी से, इट मीन्स नाइन बड़ा है फाइव से, तो ट्रू। तो यहाँ पे क्या रिटर्न हो रहा होगा, सेकंड वाला स्टेटमेंट, और सेकंड वाले स्टेटमेंट में क्या है, ट्रू है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू रिटर्न हो रहा है। तो उम्मीद है आप लोगों को ternary operator का यूज़ समझ में आ गया होगा। और मैंने पहले भी अपने थ्योरी वाले प्लेलिस्ट में बता रखा है ternary operator का कैसे यूज़ करते हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके देख लो, ठीक है। फिर भी मैंने यहाँ पे रिवाइज़ करा दिया, हालांकि मैंने डिटेल में ही समझाया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग फाइनली जो हम लोगों को करना था, लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना था, तो वो करते हैं। तो कैसे करेंगे, इंट ए बी, और वही सेम कोड होगा यहाँ पे भी। सबसे पहले हम फर्स्ट और सेकेंड नंबर इनपुट करा लेंगे, बस ये नीचे का कोड थोड़ा चेंज होगा, ठीक है। ये हम लोग हटा रहे होंगे यहाँ से। तो फर्स्ट नंबर और सेकेंड नंबर तो इनपुट डेफिनेटली करा ही रहे होंगे यूज़र से। तो यहाँ पे ठीक है, फर्स्ट नंबर और सेकेंड नंबर के लिए इनपुट कराने के लिए तो सेम कोड होगा। उसके बाद जो हम लोग लार्जेस्ट नंबर फाइंड कर रहे होंगे, तो लार्जेस्ट नंबर के लिए इसके नीचे वाला कोड हम लोग लिख देते हैं। कमेंट हम लोग इसलिए लिखते हैं ताकि थोड़ा पढ़ने में आसानी हो, रीडिंग कैपेसिटी बढ़ जाए कोड की, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं below code is for find largest number, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग फाइंड लार्जेस्ट नंबर फाइंड करते हैं, तो वो कैसे करेंगे हम लोग, definitely A greater than B check करेंगे, क्या ए ग्रेटर देन बी है। तो अगर ए ग्रेटर देन बी होगा तो हम लोग क्या करेंगे, ए को रिटर्न करा रहे होंगे ताकि लार्जेस्ट नंबर हम लोगों को मिले। और फिर मैंने यहाँ पे क्या डाल दिया, क्वेश्चन मार्क डालना था। तो अगर ए ग्रेटर देन बी होगा तो यहाँ पे हम लोग ए रिटर्न कर रहे होंगे, और अगर ए लेस देन बी होगा तो इट मीन्स बी में बड़ा नंबर होगा, तो फॉल्स वाले जगह पे हम लोग क्या डालेंगे, बी डाल देंगे, बी रिटर्न हो रहा होगा, ठीक है। और इस पूरे ये जो रिटर्न होके आएगा, तो रिटर्न होके आने के बाद हम उसको एक कंटेनर में स्टोर करा लेंगे, लार्ज वाले कंटेनर में मान लो स्टोर करा लेते हैं, और डायरेक्टली प्रिंटफ फंक्शन लगा के हम उसमें ये कोड भी लिख सकते हैं, तो, तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन मैं लार्ज वाले कंटेनर में स्टोर करा लेता हूँ, और क्योंकि मैंने लार्ज वाला कंटेनर यहाँ पे डिक्लेयर नहीं किया इसलिए एरर आ रहा है, तो लार्ज वाला कंटेनर यहाँ पे हम लोग डिक्लेयर भी कर लेते हैं, L A R G large, ठीक है। तो अब देखो, अब हम लोग इसको रन कराते हैं और देखते हैं क्या अपना आउटपुट आता है।
तो हम लोग रन कराते हैं। और ये मैं कैसे कर रहा हूँ, ये जो डायरेक्ट यहाँ पे जी सी सी इतना सारा ये डायरेक्ट लिखा हुआ आ रहा है बिना टाइप के, तो अप एरो और डाउन एरो से आप लोग ऐसा कर सकते हो। मैं अप एरो और डाउन एरो का यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब रन कराते हैं, फर्स्ट नंबर देते हैं सिक्स एंड सेकेंड नंबर देते हैं फाइव। तो यहाँ पे जो लार्जेस्ट होगा वो हम लोगों को मिल जाएगा। देखो यहाँ पे <clears throat> क्या अच्छा मैंने प्रिंट तो कराया ही नहीं, हम लोगों ने बस कोड लिख लिया फाइंड करने का और प्रिंट तो किया ही नहीं, तो वो आउटपुट तो कुछ दे ही नहीं रहा होगा। <laughs> आउटपुट लेने के लिए हम लोगों को यहाँ पे प्रिंट भी तो कराना पड़ेगा, वो जो नंबर हम लोगों ने स्टोर कराया है। Print largest number, largest number is equal to percent D and क्या हम लोग यहाँ पे लिखेंगे लार्ज, क्योंकि हम लोगों ने लार्ज में स्टोर करा रखा है लार्जेस्ट नंबर को, ठीक है, लार्ज वाले कंटेनर में स्टोर करा रखा है। अब प्रोग्राम को अपना रन कराते हैं। तो देखो यहाँ पे मैं एक नंबर इंटर करता हूँ नाइन एंड एक नंबर इंटर करता हूँ वन, तो मैंने शायद प्लस नाइन इंटर कर दिया, ठीक है। ठीक है, तो देखो नाइन ही आ रहा है क्योंकि हम लोगों ने दोनों ही वैल्यू सेम डाल दी हैं। अब हम लोग फिर से एक बार रन कराते हैं, मैंने थोड़ा गलत इनपुट कर दिया। तो यहाँ पे मान लो एक नंबर देते हैं सिक्स और एक नंबर देते हैं थ्री, तो कौन सा बड़ा है, सिक्स बड़ा है, तो इनपुट में क्या आना, आउटपुट में क्या आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। इंटर करते हैं, देखो सिक्स आ रहा है, largest number is equal to six. एक बार और रन करा के देखते हैं, हम लोग डालते हैं फिफ्टी सिक्स, ठीक है, या सबसे पहले हम लोग छोटा नंबर डालते हैं twenty three and oh sorry मैंने यहाँ पे dot slash A dot E X E देना था, dot slash A dot E X E. अब डालते हैं अपना twenty three first number and फिर डालते हैं अपना फिफ्टी सिक्स, तो कौन सा बड़ा है, फिफ्टी सिक्स बड़ा है, तो फिफ्टी सिक्स आना चाहिए। इंटर करते हैं, देखो फिफ्टी सिक्स आ रहा है। तो इस तरह से हम लोग अपना ternary operator का यूज़ करते हैं। तो अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। एंड नेक्स्ट प्रोग्राम में हम लोग इससे थोड़ा अच्छा प्रोग्राम बना रहे होंगे। ये तो हम लोगों ने दो नंबर को यूज़ करके अपना दो नंबर इनपुट करके अपना फाइंड किया लार्जेस्ट नंबर को, जो कि काफ़ी आसान था। अब नेक्स्ट प्रोग्राम में हम लोग तीन नंबर को देखेंगे कि तीन नंबर में से कैसे लार्जेस्ट नंबर फाइंड करते हैं, और वो भी ternary operator का यूज़ करके, और वो भी एक ही स्टेटमेंट में, सिंगल स्टेटमेंट में हम लोग अपना प्रोसेसिंग करा रहे होंगे और उससे हम लोगों को लार्ज नंबर मिल रहा होगा। तो वो देखते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। तब तक के लिए पढ़ते रहो एंड प्रैक्टिस करते रहो।